2023 ऐसा क्या हुआ है इस वर्ष में कि एनटीए नीट की परीक्षा हमारे देश की सर्वश्रेष्ठ परीक्षा बन गई है? ऐसा क्या हुआ है कि छात्रों और छात्राओं ने बढ़ चढ़कर इस एग्जाम की तैयारी की है? ऐसा क्या हुआ है कि बच्चों के अंदर अचानक से मेडिकल का क्रेज इतना ज्यादा बढ़ गया है? तो आइए इन सभी सवालों के जवाब जानते हैं सिर्फ और सिर्फ आपके यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Asta education and publication house और मेरा नाम है प्रांजुल शर्मा। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, नीट जिसे हम national eligibility cum entrance test भी कहते हैं, और ये साल में एक बार होने वाली परीक्षा होती है और ये परीक्षा उन विद्यार्थियों के लिए होती है जिनका सपना है भविष्य में डॉक्टर बनने का। तो इस वर्ष भी मई 2023 में ये परीक्षा होने वाली है। अब 5 अप्रैल को इस परीक्षा का आवेदन आवेदन डेट जो थी वो आखिरी थी और वहां पर बंद कर दिया गया। अब आवेदन डेट जब बंद हुई तो उसके बाद एक डाटा आया। उस डाटा में पता चलता है कि हमारे देश के लगभग 20 लाख और 10 हजार बच्चों ने इस साल नीट के एग्जाम में अप्लाई किया है। आप समझ रहे हो, ये जो डाटा है ये अब तक का सबसे बड़ा डाटा निकल के आया है किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में अप्लाई करने का। इसीलिए 2023 में हमारा जो नीट का एग्जाम है ये देश का सर्वश्रेष्ठ एग्जाम बन गया है। अब जानते हैं कि ऐसा क्या कारण है जिसकी वजह से ये एग्जाम इतना ज्यादा ऊपर पहुंच गया है। ऐसा क्या हुआ है बच्चों के अंदर कि मेडिकल का क्रेज इतना ज्यादा बढ़ गया है। हुआ क्या है, पहला कारण जानिए। 2014 से अब तक यानी कि पिछले 9 वर्षों में लगभग 97% मेडिकल सीट्स में इंक्रीमेंट हुआ है। ठीक है, इसके अलावा राज्यों ने सरकारी अस्पतालों का जो नंबर है वो भी बढ़ा दिया है और बहुत सारे एम्स हॉस्पिटल भी अलग-अलग राज्यों में खोले गए हैं। अब इससे क्या हुआ है, इससे जब बच्चा एक मेडिकल की डिग्री सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेता है तो वहां पर एम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज्यादा कम हो जाती है, बच्चों को नौकरी मिलने की बहुत ज्यादा संभावना होती है। मेडिकल एक ऐसा फील्ड होता है। इसके अलावा बच्चे और भी तैयारियां करते हैं, इंजीनियरिंग का इतना अच्छे लेवल का एग्जाम देते हैं, जेईई का एग्जाम देते हैं, फिर भी गारंटी नहीं होती है कि उनको नौकरी मिलेगी ही कि नहीं मिलेगी। मेडिकल एक ऐसा फील्ड होता है जिसमें कॉलेज पूरा करने के बाद 99% चांसेस होते हैं कि बच्चे का प्लेसमेंट होगा और नौकरी मिलेगी और डॉक्टर बनकर ही बाहर आएगा। ये एक कारण है। इसके अलावा दूसरा कारण तो हम सभी जानते हैं, जब किसी घर में बच्ची पैदा होती है तो माता-पिता के नाम मुंह से एक ही शब्द निकलता है कि हमारी बिटिया तो डॉक्टर बनेगी या डॉक्टरनी साहिबा बनेगी। तो ये एक सपना वो एक बच्ची अपने साथ लेकर आती है और एक अच्छी डॉक्टर बनती है। इसके अलावा देखा गया है कि जो लड़कियां होती हैं, छात्राएं होती हैं, उनमें एग्जामिनेशन को पास करने की क्षमता ज्यादा होती है, उनका रेशियो ज्यादा है। मतलब आज के टाइम पर लड़कियां पेपर ज्यादा क्लियर कर रही हैं, एग्जाम ज्यादा क्लियर कर रही हैं, इसीलिए मेडिकल की फील्ड में छात्राएं बहुत तेजी से आगे बढ़ रही हैं।
इसके अलावा एक जो डॉक्टर होता है, आप जानते हो सोसाइटी में उसका क्या स्टेटस होता है, क्या रुतबा होता है। सारे फील्ड एक तरफ और एक डॉक्टर एक तरफ जब खड़ा हो जाता है तो हमें पता है कि उसका स्टेटस क्या होता है। ये बात तो हमने कोरोना काल में भी देख ली है कि कैसे डॉक्टरों ने एक फ्रंट वॉरियर बनकर हमारे देश के लोगों की सुरक्षा की है, जबकि उन्हें पता है कि उनकी भी जान दांव पर लगी हुई है। एक अकेला डॉक्टर एक ऑर्गेनाइजेशन होता है पूरा का पूरा, जो अकेला खड़ा रहकर पूरे के पूरे समाज की सेवा कर सकता है। तो जब इस तरह का जज्बा बच्चों के अंदर आता है तो अपने आप ही इस मेडिकल फील्ड के लिए उनके अंदर एक जज्बा जाग जाता है, एक जोश जाग जाता है। तो इस साल 2023 में सबसे ज्यादा परसेंटेज देखा गया है, बच्चों में एक जोश देखा गया है डॉक्टर बनने का। इसीलिए ये परीक्षा हमारे देश की सर्वश्रेष्ठ परीक्षा बन गई है 2023 की। ऐसी और जानकारियों के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।